नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bihari Nonstopnews में। तो चलिए बिहार की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपके जिले में कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। पटना के एक प्राइवेट स्कूल में दो छात्र पाए गए कोरोना पॉजिटिव। बिहार में मिले सत्रह नए संक्रमित। देश में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। नवंबर महीने के मुकाबले दिसंबर में संक्रमण तेजी से बढ़ा है। पिछले 24 घंटे के भीतर बिहार में कोरोना के सत्रह नए मामले सामने आए हैं, जिसमें पटना में ग्यारह और siwan में दो नए केस मिलने से हड़कंप मचा हुआ है। पटना के एक प्राइवेट स्कूल में दो छात्र कोरोना संक्रमित मिले हैं। दानापुर खगौल रोड स्थित स्कूल में कोरोना का केस मिला है। स्कूल प्रशासन की माने तो क्लास सिक्स बी और दूसरी कक्षा के छात्र की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है, जिसके बाद उस क्लास के सभी छात्रों की कोरोना जांच कराई गई है, जिसमें सभी की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। बिहार में एक लाख बहत्तर हजार दो सौ आठ सैंपलों की जांच की गई। राज्य में कोरोना के छियासी एक्टिव मरीज है, जबकि रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव बत्तीस प्रतिशत रह गया है। इधर चौबीस घंटे में एक कोरोना संक्रमित की मौत भी हो गई है। मंगलवार को तीन लाख अड़सठ हजार को वैक्सीन लगाई गई। बिहार के सरकारी स्कूलों में अब महंगी होगी पढ़ाई, शिक्षा विभाग ने कई सेवाओं के शुल्क बढ़ाए। बिहार के सरकारी स्कूलों में शिक्षा महंगी हो गई है। नीतीश सरकार ने सरकारी स्कूलों में बच्चों को दी जाने वाली कई सेवाओं का शुल्क बढ़ा दिया है। सरकार के इस फैसले से गरीब बच्चों को बड़ा झटका लगा है, जो सरकारी स्कूलों में शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। नीतीश सरकार ने बिजली बिल से लेकर आईडी कार्ड बनवाने तक के शुल्क को सीधे दोगुना कर दिया है। शिक्षा विभाग ने मंगलवार को यह आदेश जारी कर दिया है। इस फैसले के तहत अब इसे बढ़ाकर पचास रुपये कर दिया गया है, जबकि इसके पहले प्रवेश शुल्क के रूप में महज पंद्रह से बीस रुपये देने पड़ रहे थे। विकास शुल्क के नाम पर माध्यमिक विद्यालयों में तो फीस वृद्धि नहीं की गई है और अस्सी रुपये विकास शुल्क देने होंगे, जबकि उच्च माध्यमिक विद्यालयों में विकास शुल्क में वृद्धि कर एक सौ साठ रुपये से दो सौ रुपये कर दिए गए हैं। वहीं माध्यमिक स्कूलों में पुनः प्रवेश शुल्क और पलायन शुल्क को भी समाप्त कर दिया गया है। बिहार में बड़े पैमाने पर तबादले की तैयारी, इसी हफ्ते सरकार अधिसूचना जारी कर सकती है, जाने किनका है नंबर। बिहार में दिसंबर के महीने में सरकार अलग-अलग विभागों में तबादले की तैयारी कर रही है। कुछ जगह पर यह काम पूरा हो चुका है। बता दें कि हाल ही में पुलिस डिपार्टमेंट के तहत अलग-अलग जिलों में तबादले किए गए हैं। अब राजस्व और भूमि सुधार विभाग में बड़े पैमाने पर तबादले की तैयारी चल रही है। आपको बता दें कि राजस्व विभाग में अंचल अधिकारी और राजस्व कर्मचारी का बेहद अहम रोल है। पिछले महीनों विभाग ने पूरे बिहार में बड़े पैमाने पर अंचल अधिकारी के पदों पर तैनात अधिकारियों का तबादला किया था। वहीं कहा जाता है कि ये दोनों ही पद मलाईदार होते हैं। राजस्व और भूमि सुधार डिपार्टमेंट में पोस्टिंग को दिसंबर के आखिरी सप्ताह में कर दिया जाएगा, जहां सबसे अधिक सर्कल ऑफिसर इधर से उधर किए जाएंगे। इस पद पर राज्य में पाँच अधिकारी तैनात हैं। इनमें से कम से कम पाँच दर्जन अधिकारियों के तबादले की संभावना है। हालांकि अनुशासनिक कार्रवाई के तहत बीच में भी अंचलाधिकारियों के तबादले होते रहे हैं, लेकिन अभी उन ऑफिसर का पोस्टिंग होगा जिनका तीन साल का कार्यकाल पूरा हो चुका है। जानकारी के अनुसार जिन जिलों में अभी भूमि सर्वेक्षण नहीं चल रहा है, वहां के सहायक बंदोबस्त पदाधिकारियों को सर्वे वाले जिले में पोस्टेड किया जाएगा। काम पर लौटे जूनियर डॉक्टर, मांगे पूरी करने के लिए विभाग को 15 जनवरी तक का दिया समय। राजधानी पटना स्थित पीएमसीएच समेत राज्य भर के सरकारी मेडिकल कॉलेजों के जूनियर डॉक्टर और मेडिकल इंटर्न हड़ताल पर बैठे जूनियर डॉक्टरों ने स्ट्राइक कॉल ऑफ कर दिया है। इस मामला में बताया जाता है कि सोमवार को बिहार हेल्थ डिपार्टमेंट के अपर सचिव कौशल किशोर द्वारा डॉक्टरों से बात की गई। जानकारी के अनुसार इसकी मध्यस्थता PMCH superintendent doctor S Thakur कर रहे थे। बातचीत के बाद हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से जूनियर डॉक्टरों को प्रोत्साहन राशि दिए जाने के संबंध में एक आदेश पास किया गया है और इंटर्नों के स्टाइपेंड को बढ़ाने के लिए 15 जनवरी 2022 तक का समय मांगा गया है। बता दें कि बीते 8 दिसंबर से ही पांच सूत्री मांगों को लेकर पीएमसीएच के जूनियर डॉक्टर और एमबीबीएस के इंटर्न हड़ताल पर चले गए थे। पांच सूत्री मांगों को लेकर ओपीडी के साथ साथ इमरजेंसी और सर्जरी भी योगदान नहीं देने का निर्णय लिया गया था। इस मामले में पीएमसीएच जूनियर डॉक्टर एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर कुंदन कुमार ने कहा था कि देश में कोरोना की संभावित तीसरी लहर आने वाली है। उन्होंने कहा था कि इस स्थिति में देश के सभी हॉस्पिटल में जूनियर डॉक्टर की जरूरत ज्यादा पड़ेगी, लेकिन हॉस्पिटल में पहले से ही डॉक्टरों की कमी है। बीमारी ज्यादा फैलेगी तो ज्यादा से ज्यादा डॉक्टरों की जरूरत पड़ेगी। ऐसे हालत में हम लोग कितना काम करेंगे, इसीलिए डॉक्टरों के बहाल करने की जरूरत है। हमने जनता की भलाई के लिए स्ट्राइक किया है। हालांकि विभाग से वार्ता के बाद फिलहाल हड़ताल खत्म कर दिया गया है। पटना के लिए तियालीस नई मिनी सीएनजी बसों की मिली स्वीकृति, प्रदूषण में आएगी कमी। पटना नगर निगम क्षेत्र में परिचालित निजी मिनी डीजल बसों की जगह अब नए सीएनजी बसों का परिचालन किया जाएगा। इसके लिए निजी डीजल मिनी बसों को नए सीएनजी मिनी बसों से प्रतिस्थापन के लिए आए 50 आवेदनों में से तियालीस का चयन जिला स्तरीय चयन समिति द्वारा कर लिया गया है। परिवहन विभाग मंत्री शीला कुमारी ने बताया कि पटना शहरी क्षेत्र में डीजल की जगह सीएनजी बसों के परिचालन से प्रदूषण में कमी आएगी। इसका परिचालन नगर निगम सेवा के निर्धारित रूटों पर किया जाएगा। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि पटना नगर निगम क्षेत्र में परिचालित 50 निजी डीजल मिनी बसों को नए सीएनजी बसों से प्रतिस्थापन का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। इसके लिए विभाग द्वारा 28 अक्टूबर तक आवेदन आमंत्रित किए गए थे। 50 के विरुद्ध तियालीस का चयन किया गया है एवं शेष सात बसों के लिए पुनः आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। पटना नगर निगम क्षेत्र में परिचालित निजी डीजल मिनी बसों को नए सीएनजी मिनी बसों से प्रतिस्थापन पर अनुदान के लिए इकतीस दिसंबर तक आवेदन कर सकते हैं।
पटना में ठंड का असर, बदल गया स्कूलों का समय, डीएम ने जारी किया आदेश। पटना का मौसम अब पूरी तरह से बदल गया है। पछुआ हवा ने कनकनी बढ़ाकर रख दी है। सुबह और शाम में ठंड ज्यादा महसूस हो रही है। इसी को देखते हुए पटना के स्कूलों का समय भी बदल दिया गया है। सुबह नौ बजे से पहले और शाम को साढ़े तीन बजे के बाद अब स्कूलों में पढ़ाई नहीं होगी। किसी भी परिस्थिति में स्कूल निर्धारित समय से पहले और बाद में नहीं चलेगी। पटना के जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने यह आदेश जारी किया है। यह आदेश 21 दिसंबर से अगले आदेश तक प्रभावी रहेगा। पटना के जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने बताया कि गिरते तापमान का ही असर है कि पटना में ठंड बढ़ी है, जिससे बच्चों के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव की संभावना को देखते हुए उन्होंने यह निर्देश जारी किया है। पटना के सभी स्कूलों में सुबह नौ बजे से पहले और शाम को साढ़े तीन बजे के बाद सभी कक्षाओं की शैक्षणिक गतिविधियों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। पटना जंक्शन पर अब मेट्रो की तरह रेलवे कार्ड से ले सकेंगे टिकट, लाइन में खड़े रहने की समस्या होगी खत्म। रेलवे की तरफ से अब एक नई सुविधा बिहार के स्टेशनों पर मुहैया कराई जाएगी, जिसके बाद यात्रियों को टिकट काउंटर की लंबी कतार में लगने की जरूरत नहीं होगी और सहूलियत मिलेगी। मेट्रो स्टेशन की तर्ज पर अब रेलवे भी यात्रा कार्ड की सुविधा देने जा रही है। पटना जंक्शन समेत राजधानी के प्रमुख स्टेशनों पर पहले ये सुविधा शुरू की जाएगी। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार रेलवे की ओर से यात्रियों के लिए कार्ड की सुविधा दी जाएगी। टिकट के लिए लंबी कतार लगाने की बजाय अब इसी कार्ड के जरिए मशीन से ही टिकट ले सकेंगे। इसके लिए स्टेशनों पर ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन लगाई जाएगी। जानकारी के अनुसार इसकी शुरुआत पहले पटना जंक्शन से की जाएगी। बिहार में बढ़ी बेरोजगारी दर, पहले नंबर पर है हरियाणा, झारखंड की स्थिति ठीक। अभी कुछ दिन पहले नीति आयोग की रिपोर्ट में बिहार को फिसड्डी राज्य का दर्जा मिल चुका है। इस पर राजनीति गर्म हो गई है। इसके बाद ही एक और रिपोर्ट नीतीश सरकार के लिए टेंशन पैदा करने वाली है, साथ ही विपक्ष को और मुद्दा देने वाली है। Centre for monitoring Indian economy की ताज़ा रिपोर्ट में बताया गया है कि बिहार में बेरोजगारी बढ़ी है। अक्टूबर के 13.9 प्रतिशत की तुलना में नवंबर में 14.8 प्रतिशत बेरोजगारी की दर दर्ज की गई है। सितंबर के 10 प्रतिशत की तुलना करें तो दो महीने के भीतर बेरोजगारी दर में 4.8 प्रतिशत का इजाफा हुआ है। हालांकि नवंबर में देश के कई अन्य राज्यों में भी बेरोजगारी दर बढ़ी है। शारीरिक अनुदेशकों को नीतीश सरकार की बड़ी सौगात, अनुदेशकों को मिलेगा 8000 मानदेय। इस वक्त बड़ी खबर आ रही है कि नीतीश सरकार ने शारीरिक अनुदेशकों को बड़ी सौगात देने का फैसला किया है। नीतीश सरकार राज्य के प्रारंभिक स्कूल में तैनात शिक्षा और स्वास्थ्य अनुदेशकों को 8000 रुपये मानदेय देने जा रही है। बता दें कि सरकार ने प्रति सालाना दो सौ रुपये की वेतनवृद्धि देने की बात कही है। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग के उप सचिव अरशद फिरोज ने इस मामला में अधिसूचना जारी कर दी है।
अधिसूचना के मुताबिक नियुक्ति की गाइडलाइन जारी कर दी गई है। जल्द ही इन पदों पर आरक्षण रोस्टर क्लियरेंस होने के बाद ही पोस्टिंग का शेड्यूल जारी किया जाएगा। जिन विद्यालयों में सौ से अधिक छात्र ऐसे हैं जिनका एडमिशन आरटीआई के जरिए हुआ है, वहां शारीरिक शिक्षा सह स्वास्थ्य अनुदेशक की बहाली की जाएगी। सासाराम सदर अस्पताल का हाल, मोबाइल का फ्लैश जलाकर होता है इलाज, वीडियो वायरल। बिहार में बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था का दावा सरकार करती है, लेकिन इसकी जमीनी हकीकत क्या है, यह सासाराम सदर अस्पताल से आई इस तस्वीर को देखकर ही समझा जा सकता है, जहां मोबाइल का फ्लैश जलाकर डॉक्टर ट्रामा सेंटर में मरीज का इलाज करते नजर आ रहे हैं। अस्पताल में बिजली गुल थी, जिसके कारण टॉर्च की रोशनी से मरीज का इलाज किया गया। मरीजों के परिजनों ने अस्पताल की इस लच्चर व्यवस्था को अपने मोबाइल में कैद कर लिया, जो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। सोशल मीडिया पर वायरल यह तस्वीर rohtas के सबसे बड़े हॉस्पिटल सासाराम सदर अस्पताल की है, जहां ट्रामा सेंटर में टॉर्च की रोशनी में मरीज का इलाज करते डॉक्टर नजर आ रहे हैं। सदर अस्पताल की पोल खोलती यह तस्वीर इन दिनों सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। शनिवार की रात मरीज के इलाज के दौरान अचानक बिजली चली गई, जिसके बाद मोबाइल का फ्लैश जलाकर करसेरवा से आई रिंकू कुमारी का इलाज डॉक्टरों ने मोबाइल का फ्लैश जलाकर टॉर्च की रोशनी में किया। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।